Har Har Mahadev. दोस्तों, आज का दिन पवित्र होने के साथ साथ बहुत ही महत्वपूर्ण हो गया है। पवित्र क्यों है? क्योंकि आज वैशाख पूर्णिमा है और सोमवार भी है, यानी आज के दिन भगवान विष्णु तो महादेव से मिल रहे हैं, पर आज के दिन ही नंदी महाराज की भी 353 वर्षों की प्रतीक्षा समाप्त हुई है। या फिर यूं कहें कि नंदी महाराज को तो पता था कि बाबा विश्वनाथ कहाँ हैं, ये हम ही मनुष्यों को उन तक पहुंचने के लिए इतना समय लग गया। gyanvapi masjid में शिवलिंग का प्रकटीकरण बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। मैं इसे अयोध्या के मामले के जितना महत्वपूर्ण मानता हूं, या फिर कुछ कॉन्टेक्स्ट में ये अयोध्या के मामले से भी कहीं अधिक महत्वपूर्ण बात है। वो इस कारण है कि अयोध्या में जो बाबरी ढांचा था वो ढांचा था, मस्जिद नहीं। कुरान में कहा गया है कि मस्जिद वही जगह है जहां पर नमाज कंटिन्यूअसली अदा करी जाए। बाबरी ढांचे में नमाज कंटिन्यूअसली अदा नहीं करी गई थी एक लंबे अरसे तक। परंतु kashi का जो gyanvapi masjid है वहां पर तो नमाज रोज अदा करी जाती है। अब सोचने वाली बात यह है कि जो लोग उस मस्जिद में रोज जाते थे, रोज नमाज अदा करते थे, क्या उन्हें वहां की दीवारों की चीख सुनाई नहीं देती थी? क्या उन्हें यह नहीं दिखता था कि मस्जिद एक मंदिर के ऊपर है? क्या वहां की दीवारों पर चिन्हित कमल, कलश उन्हें दिखाई नहीं देते थे? या फिर वो देखना नहीं चाहते थे? और शायद इसी कारण जो पहला सर्वे हुआ था या होना था उसको लेकर के इतना बवाल मचाया गया। अब दूसरी बात यह है कि आर्कियोलॉजिकल फाइंडिंग्स किसी भी जगह की हिस्टोरिसिटी यानी उसके इतिहास को तय करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट मानी जाती है, पर यह एक डेंजरस ट्रेंड है, ये एक बहुत ही खतरनाक ट्रेंड है। क्यों? इसका पहला कारण यह है कि आर्कियोलॉजिकल फाइंडिंग्स में आपने जहां तक खुदाई करी है केवल वही बता पाता है या केवल उसी को मान लिया जाता है कि यही उस जगह की हिस्टोरिसिटी है। उन चीज़ों का क्या जो अभी तक खोदी नहीं गई हैं। अब इस कारण क्या होता है कि हम केवल जहां तक की खुदाई करी गई है उतनी ही हिस्ट्री पढ़ते हैं और फिर हम केवल उस ही को सच मानते हैं। तो ये एक खतरनाक ट्रेंड है। अब दूसरा जो मामला है वो ये है कि हम में एक बीमारी है।
वो बीमारी ये है कि हमें तो साक्ष्य चाहिए, हमें प्रूफ चाहिए। हम अपनी समझ को जो अवेलेबल साक्ष्य हैं उन तक नहीं लेकर जाएंगे। हमें चाहिए कि साक्ष्य हमारे लेवल तक आए, जितनी हमारी समझ है, जितनी हमारी बुद्धि है, साक्ष्य उस लेवल तक उतर करके आए, तभी हम उन्हें साक्ष्य भी मानेंगे। इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं। हमें बताया जाता है कि Akbar was a great man, Akbar the great. अब इस बारे में कितने आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस आए हैं? ये कहा जाता है कि अकबर धर्मनिरपेक्ष था। कैसे कहा जाता है कि एक दो जगह पर कहीं पर मंदिर बना दिए गए, पर बाकी सब बातों को हम छोड़ देते हैं। और साथ ही साथ हमें जो ज़्यादा जोर देकर पढ़ाया जाता है वो ये है कि Akbar was the great, why? Because ऐसा अकबरनामा में लिखा है, ऐसा अकबर के ज़माने के उस ही के दरबार में रह रहे लोगों ने लिखा है, इसीलिए हम उस बात को सच मानेंगे। पर जब बात आती है kashi की, मथुरा की, अयोध्या की, तब हम पुराणों को नहीं मानेंगे सच। तब हम वेदों में लिखे गए, उपनिषदों में दिए गए साक्ष्यों को सच नहीं मानेंगे। तब हमें आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस की ज़रूरत लगती है। और इसी कारण ये बहुत ही डेंजरस ट्रेंड है। हमें अपने धर्म पे, हमें अपने ऋषियों पर और अपने ग्रंथों पर विश्वास होना चाहिए। और बात यह होनी चाहिए कि जो बातें उसमें लिखी गई हैं, अब जितने भी पुराण हैं वो किसने लिखे, कब लिखे, यदि आपको इस बारे में डाउट है तो इतना तो पक्का है कि पुराण औरंगजेब और अकबर से पहले लिखे गए। और यदि उन ग्रंथों में gyanvapi के बारे में लिखा गया है, ये कहा गया है कि gyanvapi मस्जिद कुछ हो नहीं सकता है क्योंकि gyanvapi का अर्थ है ज्ञान का कुआं, तो gyanvapi मस्जिद कैसे हो गई, इस बारे में भी हम सोचेंगे नहीं। हमें आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस चाहिए। भले ही अकबर वाज ग्रेट हमें अकबरनामा से मालूम चले या फिर ऐसे ही किसी और किताबों से मालूम चले, हम अपने ग्रंथों को नहीं मानेंगे। ये एक बीमारी है और इस ट्रेंड को बदलना चाहिए। परंतु ये सभी बातें आज के दिन की महत्ता को कम नहीं करती हैं, क्योंकि ये जो फाइंडिंग्स हैं ये उन लोगों के मुंह पर कालिख है जिन लोगों ने हमें ये पढ़ाया कि gyanvapi एक मस्जिद है और जिसका हमें सम्मान करना चाहिए, भले ही वो मंदिर के ऊपर हो। ये बात तो आप कह रहे हैं, ये बात तो हमें दिख रही है, पर इसका साक्ष्य क्या है? <laughs> आज का दिन उन लोगों के मुंह पर एक जोरदार तमाचा है। दोस्तों, आज के इस इतने महत्वपूर्ण दिन पे मैं आपको कुछ सरप्राइज देना चाहता हूं। हम एक सीरीज शुरू कर रहे हैं kashi पर, जिसमें हम kashi के साइंस को लेकर के आएंगे, जिसमें हम kashi की पौराणिक कथा को लेकर के आएंगे और साथ ही साथ हम kashi के इतिहास और इतिहास से जुड़े कई सारे और तथ्यों को लेकर के आएंगे, जो कि बहुत ही सरप्राइजिंग होंगे आप सभी के लिए। ऐसी ऐसी बातें उस सीरीज़ में होंगी जो आपने पहले ना ही कभी पढ़ी होंगी और सुनी होंगी। हमारी उस सीरीज़ का आप इंतज़ार करिए, बहुत ही जल्द हम आपके लिए वो सीरीज़ लेकर के आएंगे। और आपको मेरी कही हुई बातें इस वीडियो में कैसी लगी कृपया करके मुझे कमेंट्स में बताएं। तब तक के लिए Har Har Mahadev!